अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं एकदम ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी एकदम ठीक होंगे। तो जी इसने जो मलिका वाला वीडियो डाली है इसके ऊपर बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही है, मैंने रिएक्शन नहीं दी इसके ऊपर, तो इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। वैसे pitara कितना दिमाग रखती है, कितनी चालू है। वो दिन इसने जब ये वीडियो बनाने वाली थी ना, बनाने वाली नहीं थी बल्कि बना चुकी थी ये वीडियो, और आके बोल रही थी कि आप सबकी बहुत रिक्वेस्ट आई है कि वीडियो थोड़ा बड़ा बनाना, हमें देखना है, हमें मज़ा आएगा। तो बोल रही है मैं कोशिश करूँगी। pitara तू कोशिश नहीं, तू बना चुकी थी वीडियो, तेरी वीडियो रेडी थी, इसीलिए आके तूने ये बोली थी ताकि लोगों को बेवकूफ़ बना सके, ये बोल सके कि भाई पब्लिक की डिमांड पे मैंने ना उनतीस तीस मिनट का वीडियो बना दी, जबकि वीडियो पहले से तेरी बनी हुई थी। कि हाँ मज़ा तो मुझे आया वीडियो देख के, थोड़ा बहुत, उम, इस चीज़ को देख के कि गोचू ने अपने आप का किस तरह से, अ, मजाक बनाया इस वीडियो में, जो कि उसका मजाक मेरे ख्याल से तीन साल होने आया है, बन ही रहा है, बहुत ज़्यादा मजाक बन रहा है कि ये आदमी के अंदर, अ, सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं है, ये आदमी के अंदर बिल्कुल भी वो वाली चीज़ नहीं है कि जो एक, अ, इज्जतदार आदमी में होती है। ना ही इसके बच्चे इसकी इज्जत करते हैं, ना इसकी बीवी इसकी इज्जत करती है, और बस इसको गालियाँ खिलवाते हैं, इसको जलील कर कर के। अ, और इतना ही नहीं, खाली बीवी बच्चे ही नहीं जलील किए, रिश्तेदारों ने भी, पूरा ख़ानदान ने, डीडी दल्ले ने, हर किसी ने ये आदमी को जलील किया है। लेकिन ये आदमी ने आके एक लफ्ज़ मुंह से निकाल के नहीं बोला कि मुझे क्यों जलील किया जा रहा है, तो मैं इसके ऊपर गुस्सा कर लूँ या मैं इसको डिवोर्स दे दूँ या मैं इसको सबक सिखा दूँ। तो इससे ज़्यादा मजाक और क्या ही बनता। लेकिन चलो इस वीडियो में तो ये खुल के आ गया कि ये कितना बड़ा कार्टून है और किस तरह से pitara इसको कार्टून बना के अपनी लाइफ में भी रखी हुई है। और जो लोग बोलते थे ना कि कौसर की सुनता है, कौसर से प्यार करता है और इसको इसके साथ में वो सही नहीं है, इसको प्यार नहीं करता, उन सब के ऊपर ये वीडियो ना बहुत बड़ा तमाचा है कि देख लो अपनी इज्जत को नीलाम करने के लिए ये आदमी, अ, pitara के बोलने पे हर टाइम रेडी रहता है। इतना मजाक क्या आप लोग अपने आप पे रख के सोचो, आप लोगों के हस्बैंड आप लोगों के कहने पे खुद का ऐसे मजाक बनाएंगे? नहीं बनाएंगे ना। तो फिर बोलने से पहले ना थोड़ा सी सोचा करो कि वो किसकी सुनता है, किसका लट्टू है, किसका टट्टू है, समझा करो। वैसे इतने दिन से जो pitara, अ, पता नहीं कितने पैसे इन सब चीज़ों में डाल दी, ये सारी चीज़ें खरीदना, कपड़ों की तैयारी करना और अ, सिर्फ और सिर्फ दिखावे के लिए, पता नहीं सोने के बर्तन, सोने का ये, सोने का वो, जितनी चीज़ें इसने खरीदी है, जितनी चीज़ें इसने निकाली थी, बहुत सारा इसने तैयारी की, उन सब चीज़ों के ऊपर इसने सिर्फ और सिर्फ वेस्ट ऑफ मनी की है। कोई भी चीज़ इसके वीडियो में काम नहीं आई। क्यों नहीं काम आई वो भी बताती हूँ, लेकिन सोचो एक वीडियो के लिए ये औरत ने लाखों रुपए मुझे लगता है फूक दी और उसके बाद में वो सब चीज़ों का बिल्कुल भी यूज़ नहीं हुआ उस वीडियो में। तो सोचो कि ये औरत कितना फिजूल खर्चा करती है और कितनी ज़्यादा ये आ, क्या बोलूँ यार इसको कि आने वाले कल के लिए इसको बिल्कुल भी फ़िक्र नहीं है। यही सारे पैसे ये सेव करके रख सकती है अपने बच्चों के लिए, जिनके नाम का हमेशा ये झंडा लेके घूमते रहती है। खैर वो सब चीज़ें क्यों नहीं काम आई। ये है ना बनना चाहती थी मलिकाए जेड। एक्चुअली में जब से हीरा मंडी सीरीज़ आई है तब से ये तैयारी में लग गई और इसने ये नहीं बोली कि मैं हीरा मंडी की टी बनना चाहती हूँ, इसने ये बोली कि मैं मल्लिका बनना चाहती हूँ। ठीक है, नाम चेंज कर देने से जगह नहीं, चीज़ें नहीं चेंज हो जाती है। तो वो हीरा मंडी के आने के बाद ही इसको मल्लिका क्यों बनना था, समझ रहे हो ना आप लोग। इसको हीरा मंडी की टी बनना था, पूरी तैयारी भी इसने वही की। अगर आप लोग देखोगे इसके तैयार होने का तरीका, आ, ये सारा कुछ, तो आप लोगों को समझ आएगा कि ये हीरा मंडी की टी बनना चाहती थी। लेकिन आ, लोगों ने समझ गए इस बात को, लोग बात करने लग गए, लोगों ने बड़ा ही क्रिटिसाइज किया इस चीज़ के ऊपर के पाकिस्तान में रह के। और मैंने ये वीडियो, ये चीज़ भी अपने वीडियो में बोली थी और अपनी लाइफ में भी बोली थी कि एक कोई पाकिस्तान की कोई बंदी है, उसने हीरा मंडी का सीन क्रिएट करके वीडियो बनाई, उसको इतना ज़्यादा ट्रोल किए, इतना ज़्यादा ट्रोल किए कि वो बंदी ने आके शायद माफ़ी मांगी या रोई है, ऐसा कुछ हुआ है। तो फिर इतने देखी कि हर तरफ से जब मुझे इतना ज़्यादा ट्रोल किया जा रहा है कि मैं हीरा मंडी की टी बनने वाली हूँ, सबको पता चल गया है, सब जने समझ गए हैं, तो फिर इसने है ना वो सब चीज़ों को साइड में रख के उस तरह का ना वीडियो बनाई और इसने है ना कॉन कॉन्सेप्ट ही चेंज कर दी। कहाँ ये हीरा मंडी की टी वाला वीडियो बनाना चाहती थी, बन गया वो कॉमेडी। इसने एंड टाइम पे अपना ये चेंज करके इसको कॉमेडी कर दी ताकि लोग इसको धोए ना। हाँ, कुछ सीन उसके अंदर ऐसे थे जो मुझे कॉमेडी लगे, मुझे हंसी भी आई, जैसे कि गोंचू का फटा हुआ कुर्ता और एक सीन वो ये वो पता नहीं खंजर निकाल रही थी और इसकी कोनी गोंचू के बड़े से पेट में जाके लगी और गोंचू पीछे गिर गया। वो एक सीन मुझे था जो जिसमें मुझे हंसी आई। बाकी हाँ, रमज़ान थोड़ी ओवर एक्टिंग कर रहा था, जो कि वो हमेशा ही करता है ना, ओवर एक्टिंग के ही तो पैसे देती है। बाकी आ, फिर वो रमज़ान के साथ में गोंचू का जो दिख रहा था कि अफेयर चल रहा है, वो चीज़ों को थोड़ा सी वो कॉमेडी था।
और जिस तरह से आ, मतलब कि अगर बोलूँ ना तो इसके पूरे वीडियो की जान कोई था तो वो गोंचू था। गोंचू के वजह से वीडियो में जान आ गई थी। pitara का आप लोगों को पता ही है, हमेशा ही एक्टिंग करती है, तो उसका लगा नहीं कि हाँ वो कोई एक्टिंग कर रही है या उसका जो कैरेक्टर है वो बहुत अच्छा है, नहीं लगा, क्योंकि हमेशा ही एक्टिंग करती है तो कहाँ से लगेगा ना कि ये बहुत अच्छी एक्टिंग कर रही है। तो खैर गोंचू के वजह से वीडियो में थोड़ी बहुत जान आ गई थी, लेकिन गोंचू की जिस तरह से बेइज्जती हुई है ना, आ, जिस तरह से इसने घटे ढके छुपे लफ्ज़ों में गोंचू के पीछे जैसे हमेशा गाली खिलवाने वाले काम करती है वो भी इसने कर दी। आ, कौसर को भी टारगेट कर दी, अपनी सच्चाई भी बता दी और फिर इस तरह से भी जता दी कि मैं तो बहुत अच्छी हूँ। जैसे कि रमज़ान ने बोला कि बादशाह सलामत का मैसेज आया हुआ है, मुझे नहीं पता वो मैसेज उसने कहाँ से इसको भेजा था। खैर वो तो चलो एक कंटेंट मुंह से बोली है तो हम मानते हैं भाई कंटेंट है तो आंखें बंद कर लेना चाहिए कि कहाँ से आया था मैसेज। खैर के मैसेज आया है कि आप अपने हाथों से उनके लिए खाना बनाए, तो उसने वहाँ पे मना कर दी कि नहीं हम तो मलिका है, मतलब मलिका है तो हम तो खाना नहीं बनाएंगे। फिर वहाँ पे उसने बोला कि वो अपना दूसरे घर पे जा रहे, दूसरी मलिका के पास जा रहे, तो बोली नहीं नहीं मैं वहाँ पे नहीं जाने दूंगी, मैं अपने हाथों से खाना बनाऊंगी। ये चीज़ है ना ये अपनी लाइफ में कर रही है, ये खाली दिखावे के लिए नहीं था, ये खाली कंटेंट नहीं था, ये इसी तरह से करती है। ये सोचती है मैं कैसे भी करके ना गोंचू को अपने पास बांध के रखूं, कुछ ना कुछ ड्रामे करते रहूं ताकि गोंचू है ना मुझे छोड़ के ना जाए, गोंचू वहां पे जाके ज़्यादा टाइम ना दे दे, बस मेरी ही बगल में बैठा रहे, मेरे ही पल्लू से बंधा रहे। और ये इसमें ये भी जताना चाहती थी कि गोंचू मुझे ब्लैकमेल करता है और मुझसे काम करवाता है कौसर के पास जाने की धमकी देके। मतलब इस, ये बंदी का दिमाग देखो कितना चलता है। फिर बाद में इसने आ, इस तरह से बोली कि हम तो कभी खाना नहीं बनाए हैं, हमने तुम्हारे लिए खाना बनाए और हमने कभी काम नहीं किए, हमें बहुत गर्मी लगती है, हमें बहुत पसीना आता है, हम थक जाते हैं, हमने कभी ज़िंदगी में काम नहीं किए, आपके वजह से हमने काम किए। तो ये इसकी लाइफ की सच्चाई है जो इसने कंटेंट के थ्रू बता दी, लेकिन जो बताई है ना वो सच है। ये बहुत बार ये कर चुकी है कि ये सच्चाई बता देती है और लोगों को लगता है या तो ये तंज कर रही है या तो ये वहीं जैसे बात होती है ना कर दिया इंसान ने वैसे बात कर रही है, तो वैसा नहीं है, ये हमेशा सच्चाई बोल देती है और फिर जताती इस तरह से है कि मैं तंज कर रही हूँ। जैसे कि इसने वीडियो के अ, जब इसकी अ, फेमस हुई थी ना ये, वो टाइम पे इसने बोली थी कि हाँ मैं करती हूँ, मैं लोगों को खरीदती हूँ, मैं कंटेंट बनाती हूँ, मैंने कौसर को ख़रीदा, मैंने कौसर के साथ में ये किया, हाँ उसका निकाहनामा नहीं बनाया, ये नहीं किया, मतलब जो भी सच्चाई थी ना इसने बता चुकी है अपने वीडियो में, वो सारी सच्चाई इसने बोल चुकी है। और फिर बाद में इस तरह से इसने बोली कि मैं क्यों जवाब दूँ, मैं क्यों ये करूँ, मतलब कि लोगों को ये लगे कि भाई ये तो तंज कर रही है, तो तंज नहीं कर रही थी ये, अ, वो सब बातें सच बोल रही थी जिस तरह से इसने ये वीडियो में बोली है। तो जब इसने ये सारी बातें की है, अब तो आप लोगों को यकीन आ गया होगा कि ये बंदी ने शुरू से, जो कि ये बताती है ना कि मैं गरीब थी, मैं मोहताज थी, तो ये शुरू से ही अय्याश थी, शुरू से ही हर एक सुख सुविधा इसको मिली है, ये कभी कोई चीज़ के लिए नहीं तरसी है, बस लोगों को फुद्दू बना के यहाँ पे इसने सबसे सिंपैथी लेके और चार गुना ज़्यादा अपनी वो अय्याशी को बढ़ा ली है। बाकी इसने जो कुछ भी बातें की है ना वो सारी बातें सच्ची थी। बाकी इसका ये जो कंटेंट था ये शर्मिंदगी अ, उठाने वाला ही कंटेंट था। और इसका एग्जाम्पल के तौर पे Babar का ही बता दूं मैं आप लोगों को, Babar उसके अंदर आया, कितनी ज़्यादा pitara शर्मिंदा हो रही थी और Babar ने बोला इसके अंदर मैं बिल्कुल भी अ, हिस्सा नहीं लूँगा, और फिर Babar गायब हो गया उनके वीडियो में, फिर Babar कहीं पे भी नहीं नज़र आया। और ये सब चीज़ों से पता चल रहा था कोई अच्छी चीज़ होती, अ, चैनल को ग्रो करने वाली चीज़ होती, इज्जत मिलने वाली चीज़ होती, तो ज़रूर Babar भी इसके अंदर हिस्सा लेता, लेकिन Babar ने दूरी बनाई, Babar हट गया कि नहीं मुझे नहीं पढ़ना इसमें। और फिर एंड में Babar ने ये भी बोला कि घोंचू के पैसे काटो, ओवर एक्टिंग किया, तो Babar ने बेइज्जती भी कर दिया। वैसे शर्म तो इनको है नहीं, खुद का ही मजाक बना के, खुद का ही आ, इस तरह से लोगों को तमाशा दिखा के, कभी तो लोगों को तमाशा दिखा के डॉलर कमाते हैं, तो कभी दूसरों के बच्चों की मौत मैयत पे तमाशा दिखाते हैं। मतलब कितना भी ये औरत है ना पैसे के लिए गिर सकती है, ये बात इसने साबित कर दी। वैसे जो जो हरकतें ये रमज़ान से करवा रही थी और रमज़ान इतना ज़्यादा खुश हो रहा था और ये इतना खुश हो रही थी कि वहाँ पे घोंचू नहीं था, लेकिन रमज़ान वहाँ पे था, सोचो। और ये बार बार मेरे को लगता है कि घोंचू के साथ में कम सीन किए, रमज़ान के साथ में इसने बहुत ज़्यादा सीन किए। रमज़ान के साथ में इसको टाइम स्पेंड करने भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और वो ये मैं नहीं बोल रही हूँ, इसके वीडियो से ही ये सारी चीज़ें नज़र आती है हमें, हम बेवकूफ़ नहीं हैं। और.
वो सारे सीन ये अनीता से भी करवा सकती थी। रमज़ान को अपनी दासी बना के रखी थी, रमज़ान के साथ साथ में घूम रही है। और अगर आप लोग देखोगे तो रमज़ान कितना ज़्यादा फ्री रहता है इसके साथ में, इससे पता चलता है कि इसकी और रमज़ान की ट्यूनिंग कितनी अच्छी है। मैंने अनीता को नहीं देखी अभी तक के इतना फ्री रहते हुए जितना फ्री रमज़ान रहता है। तो थोड़ा सी ना इसको शर्म करना चाहिए। अभी बीच में भी इसका और रमज़ान का दुनिया भर की बातें उड़ी, दुनिया भर की आ, लोगों ने बातें की, इसके ऊपर वीडियोस बनी, इतनी लान तान हुई इसके ऊपर, इसके खुद के सपोर्टरों ने भी उंगली उठाए, इसको बातें सुनाए कि बेबी थोड़ा संभल जा, ठहर जा, पहले भी तेरी बदनामी हो चुकी है, लेकिन यह औरत है कि इसको कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ता है। आ, ये चाहती है कि इस तरह की बातें आए, फिर रोने धोने बैठ जाती है कि सब जने मेरे दुश्मन हैं, सब मेरे पीछे पड़े रहते हैं, तो ये तो वो तो दुनिया भर की बातें करती है, सिंपैथी लेती है, कांड भी कर लेती है और सिंपैथी भी खुद ही ले लेती है। इतनी तो कोई एक गंदी औरत है। बाकी pitara वक्त बदलते देर नहीं लगती है, कब तेरे ऊपर ऐसा वक्त आ जाए कि तेरा सारा कुछ लुट जाए, मिट जाए और तू बर्बाद हो जाए। एक एक पाई के लिए तू तरसे, क्योंकि पहले तो चलो तेरी माँ तेरे को हेल्प करती थी, सलमा तुझे हेल्प करती थी, जब तूने देख ली कि अब मैं मेरे पैरों पे खड़े हो गई हूँ, मैं खूब पैसे कमा रही हूँ, तो तूने उन लोगों को भी धोखा दे दी, उन लोगों को अपनी ज़िंदगी से आ, निकाल के दूध में मक्खी की तरह निकाल के तूने फेंक दी है। जब तेरे पे बुरा वक्त आएगा ना, और ख़ानदान वालों के साथ में भी जो तूने की है, तो अब तेरे सपोर्ट में ना कोई भी नहीं खड़ा होएगा, तेरे को पैसा भरने के लिए अब कोई भी नहीं है। जो एजाज था जो तेरे ऊपर ऐसे पानी की तरह लुटाता था, उसने भी तुझे मतलब इतना ज़्यादा अब ये नहीं करता है, तुझे छोड़ ही चुका है लगभग वो। तो सोच के बुरा वक्त आएगा ना, तो ये जो पैसे तू फिजूल खर्चे कर रही है ना, इतना तू जो पैसों को आग लगा रही है ना, तो तुझे पता चल जाएगा कि तू पछताएंगी, बल्कि पता क्या चलेगा, तू पछताएंगी कि वो टाइम पे ये फिजूल खर्चे ना करके यही पैसों को अगर मैंने संभाली होती ना तो आज मेरे काम आता। और ये बात तू याद रखना pitara, एक ना एक दिन तू ये बात ज़रूर सोचेंगी। बाकी एक बात और बताऊं कि तू जब मलिका बनी हुई थी ना, और तू जब बीवी नंबर वन भी बनी हुई थी, तो तेरा मोटापा है ना साफ नज़र आ रहा था। जो तू झूठ बोलती है कि मैं पतली लग रही हूँ, मैं पतली लग रही, मैं पतली लग रही, नहीं भाई तू पतली कहाँ से लगेंगी, मोटी है तो मोटी ही तो लगेंगी ना। बाकी सर पे दुपट्टा लेना तो दूर की बात है, सीना दिखाती है कैमरे शीशे के सामने खड़े रह के, तो थोड़ी सी शर्म कर pitara। एक औरत का सीना दिखे या दस औरत का दिखे, बात वही है। तो तू अपने आप को नहीं, हर एक औरत को बेआबरू करती है, हर एक औरत की बेइज्जती करती है, तो थोड़ा सी शर्म कर। बाकी ये जो मैंने खर्चे वाली बात बोली ना, इसके ऊपर ज़रूर गौर करना। आप लोग खुद देखो ना, रमज़ान का कॉस्ट्यूम, हाँ ये गोंचू का कॉस्ट्यूम, खुद के पीछे इतना खर्चा करना, ये सारा कुछ फिजूल खर्ची आप लोगों को नहीं लगती?
फिर बाद में रोना धोना करती है। कहाँ तो पिछले साल बोल रही थी कि मेरे पास में एक करोड़ रुपए कम पड़ रहे घर लेने को, बताओ भाई। वैसे एक करोड़ रुपए कम पड़ रहे थे हाँ? <laughs> मुझे इतनी हंसी आई थी। खैर अब देखो कि कितनी अय्याशियाँ हो रही है, सारा कुछ हो रहा है, अब कोई पैसे कम नहीं पड़ रहे, अब घर का रोना नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है ना। अब जब रमज़ान में रोज़ा खुलाने का रहता है तो ये बोलती है अल्लाह मुझे इतना देगा तो मैं रोज़ा खुलाऊंगी। और ये अय्याशियाँ करने के लिए इसके पास में बहुत पैसे है, शर्म नाम की चीज़ नहीं है ये औरत को। अल्लाह की राह में खर्चा करने के लिए इसके पास पैसे नहीं होते हैं, लेकिन हाँ ये सब अय्याशियाँ करने के लिए ना इसके पास में फिर कमी नहीं होती है पैसों की, फिजूल खर्ची करने के लिए बेशर्म औरत। तो चले इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आएंगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।